तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो swallowed Star के next novel के एपिसोड नंबर 92 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng को न्यूज़ मिली होती है कि जियोजिन ने सुसाइड कर लिया होता है और ये एक हद तक सही भी था। अब ऐसा क्यों, आप इस एपिसोड में देख लेना। तो पिछले पार्ट में मैंने आपको बताया कि जियोजिन पूरे तरीके से उदास थी, जहाँ पर जियोजिन के जीने का मतलब ख़त्म हो चुका था और इसी वक्त वो सिल्वर एमलेट भी साइन करने लगता है और उसके लाइट जियोजिन के पूरे बॉडी को कवर कर लेता है और फिर उसकी बॉडी में चला जाता है और वो बिल्कुल एक एंजल की तरह दिख रही होती है और ये प्रोसेस पूरे 26 मिनट तक चलती है। और इसी प्रोसेस के कारण जियोजिन को एक इटर्नल बॉडी मिली थी जिसके कारण वो कभी नहीं मर सकती। अब फिर सीन चेंज कर हमें Luo Feng के घर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जियोजिन डेस्क पे बैठी होती है और तभी उसके पास एक मेल आया होता है और वो अपने आप ही खुल गया होता है। अब जियोजिन उस मैसेज को देखती है जहाँ पे उस मैसेज में लिखा होता है कि जियोजिन ये मैं हूँ Luo Feng. अब इसे देखकर जियोजिन पूरे तरीके से शॉक हो जाती है और यहाँ पे मेल में लिखा होता है कि मेरे पास भी एक एआई है। अब जियोजिन को इन सब के ऊपर विश्वास नहीं हो रहा था क्योंकि उसका भाई भी इतने सारे मेल्स में फुटेजेस और क्लिप को भेजा करता था Luo Feng की, ताकि वो उसे भरोसा दिला सके कि Luo Feng अभी तक जिंदा है। अब उस मेल में आगे भी रिप्लाई आता है जिसमें लिखा होता है कि मैं जानता हूँ ये सस्पिशियस है, लेकिन तुमने सुसाइड करने की कोशिश की थी, लेकिन उस एमुलेट के कारण तुम अभी तक जिंदा हो और वो अभी गायब हो गई होगी। अब जियोजिन भी उस एमुलेट को चेक करती है तो वो सच में गायब हो जाती है, जिसके कारण जियोजिन शॉक हो जाती है। और अब वो जानती थी कि उसने खुद को मार लिया था लेकिन अभी तक वो जिंदा है और ये सब सोच के जियोजिन को थोड़ा थोड़ा विश्वास होने लगता है, लेकिन उसे अभी तक विश्वास नहीं होता कि क्या Luo Feng सच में जिंदा है। और फिर उधर से फिर से मेल आता है कि चिंता मत करो, मैं छः से सात महीने में वापस आ जाऊंगा, लेकिन तुम इसके बीच कुछ अपने आप को मत करना। और इसी के साथ वो मैसेज खत्म हो जाता है। अब जियोजिन इन सारे मैसेजेस को देखकर खुश हो जाती है और उसे ऐसा लग रहा था कि उसकी काली अंधेरी रात में सूरज आ गया हो। अब जियोजिन को भी ये सब रियल लगने लगा था क्योंकि वो मरकर फिर से जिंदा हो गई थी। और अब इसके बाद वो मॉम और डैड को बताने के लिए जाती है और जब Luo Feng के फैमिली उस मैसेजेस को देखते हैं तो शॉक हो जाते हैं और वो इस बात से ज्यादा शॉक थे कि जियोजिन ने सुसाइड करने की कोशिश की थी। अब उनमें भी एक आशा उमड़ पड़ती है और वो छह महीने इंतजार करने का फैसला करते हैं। अब फिर ईयर 2061 नाइन्थ मार्च की रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे सारे लोग हंसी खुशी डिनर कर रहे होते हैं, लेकिन तभी उन सब के विजन्स ब्लर होने लगते हैं और बाहर के सारे गार्ड्स भी बेहोश थे और वहाँ पे लू हुआ को छोड़कर बाकी जितने भी लोग थे वो सारे बेहोश हो चुके थे।
वहाँ पे एक सूट पहना हुआ आदमी अंदर आता है और वो साउथर्न एशिया में रहने वाला था और वो आते ही कहता है कि रिलैक्स करो, मैंने उन्हें मारा नहीं है, सिर्फ मैंने उन्हें नींद में किया है। अब लू हुआ उन दोनों से पूछता है कि तुम रिप्रेजेंटेटिव यहाँ क्या करने आए हो, मैं जानना चाहता हूँ कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो। तो वो कहता है कि कुछ भी नहीं, हम यहाँ वो चीज़ लेने आए हैं जो कि स्टार ट्रैवलर को बिलोंग करते हैं और ये किसी नॉर्मल बंदों के पास नहीं रहना चाहिए। और रिलैक्स करो, मैं यहाँ पे किसी को मारने नहीं आया हूँ, लेकिन अगर तुमने रोबोट्स को ऑर्डर दिया तो शायद वो मारे जाएंगे। लेकिन तभी वहाँ पे एक कैरेक्टर आता है जिसका नाम सागो नेहरू था और वो अभी के फिलहाल इस दुनिया में सबसे नंबर वन स्पीड मास्टर था और वो स्टार ट्रैवलर वन पे पहुंचा हुआ था और वो आते ही उनके मैट्स को मार देता है। और ये देखकर लू हुआ को गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकता था क्योंकि अगर उसने रॉबर्ट्स को इजाज़त दिया तो इससे पहले कि वो उसे ऑर्डर देता सागो नेहरू उसे मार देता। अब सागो नेहरू वहाँ पे आके कहता है कि तुम्हें तो इस दुनिया के बारे में पता ही होगा, क्या तुम्हें लगता है कि तुम उन ट्रेजर्स को रख पाओगे? और वैसे भी उन्हें यहाँ छोड़ना एक बर्बादी ही होगा। अब फिर सागो नेहरू वहाँ अपने स्पीड एनर्जी से स्कैन करता है जिससे कि उसे यहाँ पे 18 मोइन क्रिस्टल और कुछ साथ में स्पीड ऑफ नेचर्स भी मिलते हैं। अब ये देखकर लू हुआ के भी एक्सप्रेशन बदल जाते हैं कि वो अपने स्पीड एनर्जी से उन सबको स्कैन कर रहा है। अब सागो नेहरू उन सबको ले लेता है और कहता है कि आखिर तुम इस रोबोट को कैसे कंट्रोल करते हो? तो लू हुआ कहता है कि मैं उन्हें कंट्रोल नहीं करता हूँ, मेरे भाई ने इसे ऑर्डर दिया है कि मेरे फैमिली को प्रोटेक्ट करो, अगर तुमने इसे थ्रेट करने की कोशिश की तो ये रोबोट अपने आप एक्टिवेट हो जाएगा। तो ये सुनकर सागो नेहरू समझ जाता है और वो जाने से पहले कहता है कि मैं तुम्हें सलाह देता हूँ, अगर तुमने कोई चालाकी की तो तुम सारे मारे जाओगे। अगर मैं यहाँ से 100 मीटर दूर भी हूँगा तो मैं अपनी स्पीड एनर्जी से तुम सबको मार सकता हूँ। और फिर वो लोग वहाँ से निकल जाते हैं और लू हुआ भी कुछ नहीं कर पाता। लेकिन एक चीज़ श्योर था कि जब Luo Feng यहाँ पे वापस आएगा तो उन सबका पता नहीं क्या करेगा। अब यहाँ पे तो लू हुआ ने 60 क्रिस्टल को डिवाइड किया था और इसी कारण उसे सिर्फ 18 ही मिले थे और इन्हीं को देखकर वो सारे लोग शौक थे क्योंकि होंग और थंडर गॉड को मिला के भी सिर्फ उनके पास 10 मोइन क्रिस्टल आए थे। अब ये सब जो हुआ था उसे बबाता भी उस रोबोट के मदद से सुन रही थी और Luo Feng ने भी उसे सुन लिया था। और यहाँ पे Luo Feng उस गोल्डन हॉर्न बीस्ट के बॉडी में था और ये देखकर उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो जोर से दहाड़ मारता है जिससे कि पूरा पैसिफिक ओशियन ही हिल जाता है। अब यहाँ पे Luo Feng को गुस्सा तो आ रहा था लेकिन वो अपने गुस्से को शांत रखता है और फिर वो अपने प्रैक्टिस को स्टार्ट कर देता है। और फिर ऐसे ही दिन बीतते गए और फाइनली वो दिन आ ही गया जब Luo Feng अपने नॉरिशमेंट सफल हो जाता है और Luo Feng उस अंडे से बाहर निकलता है और उसकी बॉडी सिमिलर थी पिछले के ही जैसे और इस समय Luo Feng से इमेंस पावर की फीलिंग आ रही थी।
और यहाँ पे Luo Feng फाइनली वापस आ चुका था और यहाँ पे उसकी कोर भी बहुत छोटी थी और हमने गोल्डन हॉर्न बीस्ट की कोर देखी थी जो कि 20 सेंटीमीटर की थी और इसी कारण Luo Feng का बॉडी अभी 1.8 मीटर था, इसी कारण उसका कोर बहुत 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 छोटा था। और यहाँ पे वो अभी स्टार ट्रेवल लेवल थ्री पे होता है और जब वो अपने कोर को यूनिवर्स की एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के लिए छोड़ता है तो कुछ ही घंटों बाद वो स्टार ट्रेवल सिक्स में प्रमोट हो जाता है। और यहाँ भी उसकी क्लाउड कॉन्टेक्ट उस पैसिफिक ओशियन में तैर रही होती है और जब वो क्लाउड कॉन्टेक्ट अपने मास्टर को देखती है तो फिर से Luo Feng के पास वापस आ जाती है। अब क्लाउड कॉन्टैक्ट अभी तक इसलिए बचा था क्योंकि Luo Feng की सोल डिस्ट्रॉय नहीं हुई थी और जब तक Luo Feng की सोल डिस्ट्रॉय नहीं होती क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन भी नहीं डिस्ट्रॉय होगा, क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन भी नहीं डिस्ट्रॉय होगा। और अभी के दरमियान Luo Feng की एक वीकनेस भी थी जो उसकी सोल थी, लेकिन अभी के समय Luo Feng का अगर सर भी उड़ा दिया जाए तो वो नहीं मरेगा और वो अपने एनर्जी से फिर से रीग्रो कर सकता है उसी गोल्डन हॉर्न बीस्ट की तरह। अब बबाता Luo Feng से कहती है कि मैंने तुम्हें दूसरे रेसेस को भी चुनने का मौका दिया था, लेकिन तुमने ह्यूमन फॉर्म को ही चूज किया, इसके कारण तुम दोनों के बीच पावर लेवल का अलग ही गैप बन जाएगा। अब गाइस ऐसा इसलिए क्योंकि ह्यूमंस गोल्डन हॉर्न बीस्ट के मुकाबले स्लो प्रोग्रेस करते हैं, लेकिन गोल्डन हॉर्न बीस्ट बहुत जल्दी जल्दी लेवल अप होता है। और अभी के समय Luo Feng को एक ह्यूमन बॉडी में स्टार ट्रेवल लेवल सिक्स पे था, लेकिन उसी के साथ गोल्डन हॉर्न बीस्ट के बॉडी स्टार लेवल थ्री पे पहुंच चुका था। तो Luo Feng कहता है कि कोई बात नहीं, मैं इसे मैचअप कर लूंगा। अब Luo Feng इसी के बाद सोरिंग शटल पे खड़ा हो जाता है और ओशियन से बाहर निकलता है और फिर फाइनली वो सरफेस पे आ जाता है और फिर इसके बाद वो यूरोप की तरफ बढ़ जाता है। और, और यहाँ पे बबाता Luo Feng को सारी दुनिया में हो रही घटनाओं के बारे में बताता है, आखिर ये सब वॉर गॉड पैलेसेस क्यों कोलैप्स हो गए। और अभी के दौरान फिफ्थ चेयरमैन ही सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है और उन्होंने और यहाँ पे ऑटकिन ने सागो नेहरू को भी अपने पास मिला लिया था और ऑटकिन कोई और नहीं फिफ्थ चेयरमैन होते हैं। और बबाता Luo Feng की सारी रिपोर्ट बताती है और ये भी बताती है कि उन लोगों ने अपना ही अलग ग्रुप बना लिया है और वो अभी के दौरान नंबर वन पावर हाउस है और इसी के कारण कोई भी कुछ नहीं कर सकता उनका। तो Luo Feng उन पांचों के बारे में पूछता है कि क्या उनके परिवार ठीक तो है, क्या उन्हें कुछ सहना तो नहीं ना पड़ा। तो बबाता कहती है कि नहीं, किसी ने भी उन एट फैमिलीज को बुली नहीं किया, लेकिन मो हैंडरसन के फैमिली का एक मेंबर मारा गया और मीडिया वालों ने इसे एक एक्सीडेंट बता दिया। अब ये सुनकर Luo Feng को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और, और वो कहता है कि वो मरना डिजर्व करते हैं। और यहाँ पे Luo Feng बड़े ही गुस्से में कहता है कि ऑटकिन, यान हाई, सागो नेहरू, तुम सब मरोगे। और अभी के दौरान Luo Feng बहुत ही ज़्यादा गुस्सा में था और अभी के दरमियान Luo Feng एक स्टार ट्रेवल लेवल सिक्स पे था और जबकि Luo Feng star travel level three पे था, उसी वक्त उसने होंग और थंडर गॉड को भी हराने की ताकत थी। और अभी के दरमियान Luo Feng star travel level six पे आ गया था और उन सबको मारना एक चींटी को मसलने के जैसा था।
अब फिर सीन चेंज करके हमें यूरोप के पेरिस हेडक्वार्टर्स को दिखाया जाता है, जहां पे यान हाई बड़े ही मज़े से वाइन पी रहा था और वो अभी एक राजा की तरह मौज कर रहा था। लेकिन तभी कुछ होता है और वो धीरे धीरे अपने सर को पीछे घुमाने लगता है और अभी के दौरान उसके दिल में पूरा डर सा भर गया था और वो सोच में पड़ जाता है कि ये कैसे हो रहा है, मैंने तो मोइन क्रिस्टल को लेकर स्टार ट्रैवल लेवल थ्री में आ गया हूँ और अभी के दौरान ऑटकिन जो कि नंबर वन पावर हाउस है वो भी मेरे से थोड़ा सा ही स्ट्रांग है और आखिर वो मुझे बिना पता लगे मेरे पीछे कैसे आ सकता है और इस धरती में ऐसा उसके अलावा कोई नहीं है। और जब वो पीछे मुड़कर देखता है तो उसके डर के मारे हालत खराब हो जाती है और वो कहता है कि ये तुम ये तुम तुम नहीं हो सकते और उसका फेस पूरा पीला पड़ गया होता है और ऐसा लगता है कि जैसे उसने भूत देख लिया हो। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि क्या होता है यान हाई के साथ और कौन था, आपने तो गेस कर ही लिया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।